तो क्लास स्टार्ट करें। तो लिखोगे फैक्टरिंग, मतलब डेटर्स मैनेजमेंट में ही एक टॉपिक है फैक्टरिंग। जनरली बच्चे इसको छोड़कर जाते हैं कि यार ये आता नहीं है करके, लेकिन इस गलतफहमी में मत रहना। पोस्ट पेड बिल समझते हो कि क्या होता पोस्ट पेड, है ना? इस मंथ का नेक्स्ट मंथ ऐसा होता है। तो जैसे जियो, जियो नहीं एयरटेल, तो क्या उनके हमेशा डेटर्स खड़े रहते होंगे? और क्या डेटर्स छोटा मोटा अमाउंट रहता होगा कि बहुत बड़ा? बहुत बड़ा, करोड़ों में। क्या ये पैसा हमेशा ब्लॉक रहता है कि पैसा रिकवर हो जाता है? हमेशा ब्लॉक रहता है। प्रॉब्लम क्या है कि यार अगर हम एसेट साइड देखो तो एक प्लांट एंड मशीनरी वगैरह फिक्स एसेट होती है, तो उसका, उसको आप गिरवी रख के पैसा उधार ले सकते हो। अच्छा, स्टॉक पे भी आपको मिल जाता है लोन, ठीक है, डेटर्स पे भी मिल सकता है। सवाल है ये पैसा जो कि हमेशा ब्लॉक हो गया हमेशा के लिए, क्या इसको, इसको हम किसी को सेल करके उससे कैश ले सकते हैं? मेरी बात समझ रहा मैं क्या कह रहा हूँ? मैं आपसे कह रहा हूँ कि प्लीज़ ये डेटर्स जो है ये आप मैनेजमेंट कीजिए, मुझे उतने पैसे दे दीजिए। सपोज 200 लाख रुपए के डेटर्स है, तो मैंने कहा मुझे 150 लाख दे दो, कलेक्शन की जिम्मेदारी आपकी, और जो करना है करो, बदले में आपको कमीशन वमीशन मिलेगा। तो ये काम जो करता है, जो एजेंसी करती है, उसको बोलते हैं फैक्टरिंग, दैट्स इट। और हमें क्या सीखना है? हमें ये सीखना कि अगर मैं ये आपसे फैक्टर से पैसे उधार लूं तो मैं एक परसेंटेज निकाल रहा हूं कि मेरा कॉस्ट कितना पड़ रहा है, और कॉस्ट पड़ रहा है 15% सामने वाले पूरा कमीशन वमीशन सब मिलाकर। जबकि इसकी अपेक्षा मैं बैंक से लूं तो 12% पे पैसा मिल जाएगा। क्या अच्छा है? फिर से बोलो, डेटर्स कितने के हैं? 200 लाख। मैं बैंक के पास गया और बैंक से बोला सुनो ना बैंक, मुझे ना पैसा मिलने वाला है डेटर्स का, अगले इस, इस ये वाला अगले माह मिल जाएगा, मैं आपको पैसे वापस कर दूंगा। तो बोले ठीक है, इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ा, बैंक से लोन लेता हूं तो 12%। किस पे मैं पैसा उधार ले रहा हूं? डेटर्स पे, पहला बैंक। दूसरा है कि मैं फैक्टर्स को दे देता हूं ये सब सारा काम, और उनसे भी मैं पैसा ले रहा हूं, और पूरा कमीशन वगैरह सब मिलाकर मेरा मुझे कॉस्ट कितना पड़ रहा है? 15। सवाल यह है कि कौन सा अच्छा है, बैंक से लोन लेना कि फैक्टरिंग से?
चलो तो बात कर रहे थे फैक्टरिंग की, और बिल्कुल सिंपल है भाई, हमको यहाँ से सर्विस अवेल करना चाहिए कि बैंक से लोन है, जहाँ कॉस्ट कम पड़ेगा वो एक्सेप्ट करें। जनरली ये वाला दिया रहता है और ये कैलकुलेट करना पड़ता है, और इसका नाम है इफेक्टिव कॉस्ट ऑफ फैक्टरिंग। ये निकालना सीखना है, ठीक है। तो लिखोगे, एग्जाम्पल से समझाऊँगा, पर पहले फॉर्मेट बना दूँ थोड़ा सा, ठीक है। पर्टिकुलर फॉर्मेट उस फॉर्मेट में करेंगे, फिक्स फॉर्मेट। हमें फैक्टरिंग में दो चीज़ें पढ़ना, first effective cost of factoring and second evaluation of proposal, कि हमें फैक्टरिंग की सर्विस अवेल करना चाहिए कि नहीं, ठीक है। बाकी थियोरी है, फैक्टरिंग है, फॉरफैटिंग है, ये सब थियोरी में कवर होगा, एक दिन में वो थियोरी ख़त्म करेंगे, पर अभी यहाँ उसको मैं बीच में डालना नहीं चाहता। फर्स्ट लिखोगे इफेक्टिव कॉस्ट ऑफ फैक्टरिंग, आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा, आठ नंबर का तो आता नहीं है, पाँच या दस नंबर का, पर दस नंबर, दस दस नंबर के क्वेश्चन आए हुए हैं। फर्स्ट लिख रहा है इफेक्टिव कॉस्ट ऑफ फैक्टरिंग। पहले लिखवाऊँ कि पहले एग्जाम्पल समझाऊँ? पहले पहले स्टेप लिख लेते हैं ना, अच्छा भी लगेगा कॉपी में, कुछ समझ में आएगा नहीं, बाकी लिख लो। लिखोगे following steps are applied to calculate effective cost. Step number one, सबसे पहले निकालोगे नेट एडवांस टेकन।
Average debtors, average debtors कैसे निकालते हैं बता देता हूँ। क्रेडिट सेल्स, यहाँ कॉस्ट ऑफ सेल्स का कोई चक्कर नहीं है, ठीक। वाह, ACP divided by three six, इसमें से माइनस होगा रिजर्व, इसमें से माइनस होगा कमीशन। यहाँ लिखोगे सर इसको क्या बोलेंगे, इसी को बोला जाएगा एडवांस, इसमें से माइनस होगा इंटरेस्ट, तो जो आएगा उसका नाम रहेगा नेट। ठीक है, देखो स्टेप नंबर टू लिख लिया था ना, नेट कॉस्ट ऑफ फैक्टरिंग। तो सबसे पहले लिखोगे कॉस्ट ऑफ फैक्टरिंग, इसके अंदर आएगा कमीशन, हल्के में मत लेना है ना, इसके नाम से डरते हैं, कमीशन हो गया, और एक आ जाएगा इंटरेस्ट। सेकंड लिखोगे कॉस्ट ऑफ फैक्टरिंग और बेनिफिट ऑफ फैक्टरिंग, इसमें आ जाएगा हमारा सेविंग इन बैड डेट्स और सेविंग्स इन मैनेजमेंट कॉस्ट।
को भी जोड़ दोगे। कॉस्ट को बोला ए और बेनिफिट को बोला बी, तो ए माइनस बी करोगे तो आ जाएगा net cost. Step number three करते जाओ, दस स्टेप में काम हो जाए। हाँ हाँ, आप तो पहले ही बोला ना। इफेक्टिव कॉस्ट और effective cost is equal to net cost divided by net advanced into hundred. ठीक, बिना फॉर्म बिना एग्जाम्पल के समझे तो ये कुछ समझ में नहीं आएगा, मैंने पहले ही बोला था। अब लिखो एग्जाम्पल, अब सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, सब आपको पता है पहले से, बस खत्म, इतना ही है। एग्जाम्पल, क्रेडिट सेल्स बारह लाख रुपए per annum, average collection period three months. अब सुनोगे, सिर्फ सुनना, ये लिखना मत जो मैं बोल रहा हूँ। एक्चुअल में मैं किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ाता था, तो ज़्यादा अच्छा ऐसा बोलो ना, जब बात छेड़ ही दी है तो मैं भी पूरी करता हूँ। और सर क्या लगता था कि वहाँ, वहाँ मैं कुछ नहीं करता था, मेरा ही इंस्टीट्यूट था, रेंट वेंट पे ले रखा रहा, ठीक। तो सर साल भर में क्या लगता था बेटे, मेरी एक एक बैच तीन महीने में ख़त्म हो जाती थी। और सर कितने रुपए का एक बैच बनता था? तीन लाख रुपए का एक बैच। तो टोटल मिलाकर साल भर में कितना बैच? चार। तो एक बैच यहाँ पूरा हुआ, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो जब यहाँ बच्चे आए तो पैसे कहाँ कलेक्ट होते थे?
हाँ, हमारी ये पॉलिसी नहीं थी, हम कहते थे बच्चों पढ़ लो पहले, कोर्स कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद पैसे देना। <laughs> तो बोलो पैसे कहाँ कलेक्ट हो गए लास्ट में? तीन लाख। तो बोलो कितने रुपए के डेटर्स खड़े हो गए पूरे तीन महीने में? तीन लाख रुपए। यहाँ यहाँ बैच स्टार्ट हो गई, मुझे पैसे कम मिलेंगे यहाँ, और फिर यहाँ इस तरह से काम हो रहा। और मेरे अब यार अब बच्चों को बोलना अच्छा नहीं लगता था, तो मैंने एक लड़का रखा था, वो पूरा रिसिप्ट काटता था, बच्चों को बोलता था, रिमाइंडर करवाता था कि पैसे दे दीजिए जल्दी से लास्ट में। तो सर उसको कितना देते थे, उसका भी लिखता हूँ। मैनेजमेंट कॉस्ट, मेरा खुद का मैनेजमेंट था, लिख लो लिख लो, मसाला लगा के समझा रहा हूँ इसको, अदर वे में मत ले, पता लगा जाकर बता दिए सर ऐसी ऐसी बात। मैनेजमेंट कॉस्ट सर कितना देते थे उस लड़के को? बीस हजार पर एनम। मुझे आर्टिकलशिप में मालूम है कितना मिलता था? पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये महीना। सीए इंटर निकालने के बाद पाँच सौ रुपये महीना। और किसी शादी में जाओ ना, रिलेटिव पूछते थे कितना मिलता है यार, मैं बताता था छः हज़ार रुपये, साल नहीं बोलता था, बस छः हज़ार, तो बीस हज़ार रुपये पर है ना उसका। सर पूरा पैसा मिल जाता था क्या बैड डेट्स? अब सर डूब भी तो जाता है। अच्छा सर बैड डेट्स कितना परसेंट डूबेगा? दो परसेंट। बता सकते हो साल भर में कितना पैसा डूबेगा? बता दो। तीन तीन लाख रुपए की बैच है, तीन लाख तीन लाख तीन लाख, साल भर में कितना? आराम से दो परसेंट डूबता है, हर बैच में दो परसेंट डूबता है। कैसे निकाला? बारह लाख का दो परसेंट कि तीन लाख का दो परसेंट? तीन लाख का दो परसेंट कितना आ गया? छह हजार। तो छह हजार, छह हजार, छह हजार, छह हजार कितना आ गया? चौबीस। ये तो सीधा बारह लाख का दो परसेंट ले लो, एक ही बात। नहीं तो बहुत सारे बच्चे बोलते सर बैड डेट्स तो डेटर्स पे निकालते, भैया ये डेटर्स ही है, ये साल भर का डेटर्स। ठीक है सर, अच्छा खासा काम चल रहा था मेरा। और उसके बाद आए वहाँ के डायरेक्टर जो भी हो, जिस भी इंस्टीट्यूट में मैं पढ़ाता था, बोलते क्या टाइम पास कर रहे हो यार। मैंने कहा मतलब ये बोले बच्चों के से फीस ये वो, बोले सब हम देख लेंगे। मैंने कहा वाह। मैंने कहा पैसा डूबा, वो बोले हमारी जिम्मेदारी ना। और मैंने कहा कलेक्शन बोले वो हम करेंगे, तो मेरा टेंशन खत्म। कलेक्शन का काम कौन करेंगे? वही करेंगे। पैसा वसूल करने का काम कौन कौन करेंगे? वही करेंगे। तो मैंने कहा मेरे तो फायदे हैं। क्या फायदा है? मैंने इसको हटा दूंगा। बैड डेट्स, बैड डेट्स भी दो टाइप के होते हैं, रिकोर्स बेसिस सर्विस है और नॉन रिकोर्स बेसिस, वो मैं करवा दूंगा आराम से। पर बोले बैड डेट्स हमारे, तो मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा बदले में क्या लोगे? बोले कमीशन। तो ठीक है। अब बताओ अगर मैं फैक्टरिंग सर्विस अवेल करता हूँ, फैक्टरिंग लिखोगे ये, तो मुझे कमीशन, सर ने कहा सर आपको कमीशन देना पड़ेगा चार परसेंट, ठीक है। किस पे मिल लगेगा कमीशन? तीन लाख पे, जितना वसूल करूंगा उस पे। तीन लाख पे कि बारह लाख पे? अच्छा तीन लाख पे चार परसेंट और बारह लाख पे चार परसेंट एक ही मतलब। काश ये एक ही मतलब आपको आखिरी तक याद रहे, बस मैं ये सुनना चाहता हूँ, है ना। ओके सर, अब यार दिक्कत ये है कि जो भी डायरेक्टर है वो मान लो यहाँ बैच बनी तो वो पैसे कब देगी मुझे, वो कलेक्ट कब करेगी बच्चों से यहाँ पर। मैंने कहा भाई मैं घर कैसे चलाऊंगा, मुझे एडवांस दे दीजिए। एडवांस, एडवांस मैं कहाँ मांगना चाहूंगा, यहाँ। मैंने कहा एडवांस तो दे दो, बोले पूरा नहीं देंगे। मैंने कहा कितना? बोले सर आप भाग गए तो। तो बोले दस परसेंट तो रिजर्व रखेंगे। रिजर्व समझ रहे हो ना आप? बोले हम बाकी दस परसेंट भी देंगे बाद में, पर दस परसेंट तो रिजर्व लिख। सर यहाँ रिजर्व भी लिख सकते हैं कि हाँ लिख दो रिजर्व। कितना परसेंट? दस परसेंट। सवाल है कि मुझे मिलेगा कितना? दस परसेंट रिजर्व रखा तो मुझे मिलेगा कितना? नब्बे परसेंट। किसका? कि बारह लाख। सर क्या लग रहा है, डायरेक्टर पागल दिख रहा है क्या आपको? इधर का एडवांस थोड़ी देगा, वो यहीं की यहीं का देगा ना। हाँ बात सही बोल रहे। कितना? तीन लाख का ही तो देगा, तीन लाख का दस परसेंट मतलब कितना देगा? दो सत्तर। मैंने कहा ठीक है सर, दो लाख सत्तर हजार वो मतलब वो मुझे आज पेमेंट कर रहे थे। मैंने कहा ठीक है सर, thank you. बोले thank you नहीं सर, सुनो वैसे आपको पैसे कब वसूल हो रहे थे? यहाँ पर हम कब दे रहे हैं आपको? इंटरेस्ट तो लेंगे सर, ले लो भाई इंटरेस्ट। और वो पड़ रहा है मुझे अठारह परसेंट पर एनम। अब सवाल बस इतना है कि नेट मुझे मिल रहा है, कितना मिल रहा है नेट मुझे? दो लाख सिक्सटी सेवन, ऐसे मन से लिखा टू सिक्सटी सेवन। बदले में मुझे खर्च भी तो पड़ रहा है पैसे लेने से। किस किस चीज का खर्च है जरा बताओ? एक तो कमीशन लग रहा है और एक इंटरेस्ट लग रहा है, पर कुछ फायदा भी तो है नहीं। रिजर्व में मैनेजमेंट कॉस्ट में सेविंग्स हो रहा है और बैड डेट्स में, तो नेट मेरा कितना खर्चा आ रहा और पता लगा कि नेट में मेरा बारह हजार पांच सौ रुपए का खर्चा आ रहा है। तो परसेंटेज बता सकते हो क्या? नेट कॉस्ट लगा मेरा बारह हजार, नेट का मतलब समझ रहे हो ना, जो खर्चा है उसमें से सेविंग्स बारह हजार पांच सौ divided by two lakh sixty seven thousand into hundred.
Point six.
ये क्या चीज है? नेट कॉस्ट। और ये क्या है? Net advance. देखो स्टेप नंबर थ्री मैंने लिखवाया हूं, स्टेप नंबर थ्री हो गया। स्टेप नंबर टू में वही क्या क्या फायदा, कमीशन जाएगा, कमीशन जाएगा और इंटरेस्ट भी जाएगा। फायदा किस चीज का? बैड डेट्स और मैनेजमेंट। कुछ नहीं है भाई, कहानी है वो कहानी लिखवा रखा है बस, और कुछ नहीं। अब मुझे क्या निकालना, लिखोगे calculate effective cost of factoring. अब बनाएंगे हम क्वेश्चन, बस खत्म।
उस इंस्टीट्यूट का शुक्रिया अदा कर देना, हमको समझ में आ गया concept, effective cost, calculate effective cost. तो सबसे पहला काम है हमें ये डिसाइड करना कि हमको नेट में कितना मिल रहा है, मतलब सर डायरेक्टर कितना दे रहा है आपको आज। तो स्टेप नंबर वन लिखो, प्रॉपर तीन स्टेप में काम करेंगे हम। स्टेप नंबर, और हमें क्या निकल लिखना सबसे पहले नेट एडवांस टेकन। सबसे पहले तीन लाख निकालना पड़ेगा। कैसे निकाला आपने तीन लाख? उसको आप बोलते हैं एवरेज डेटर्स। सर फॉर्मूला लिखना बिल्कुल जरूरी नहीं है। क्रेडिट सेल्स कितना है? बारह लाख इंटू थ्री बाय ट्वेल्व, कितना आ गया? तीन लाख। तो मैं सर से बोला सर प्लीज़ तीन लाख का बैच है, तीन लाख रुपए दे दो। उन्होंने कहा नहीं, हम काटेंगे रिजर्व, पूरा थोड़ी नहीं देंगे। तो दस परसेंट उन्होंने काट लिया, कितना आ गया? तीस हज़ार। तो मैंने कहा ठीक है सर काट लो, कोई दिक्कत नहीं, दो सत्तर तो दे दो। बोले एक समस्या है सर, कमीशन, हम पैसा वसूल करेंगे तो हम आपसे कमीशन भी तो लेंगे। कमीशन कब लेंगे सर मुझसे? यहाँ की यहाँ। दिल क्या बोल रहा है? मतलब <laughs> कमीशन, जो बच्चों से पैसा वसूल करेंगे उसका कमीशन सर चाह रहा है, है ना? लेना तो है ना, दिल तो यही बोलता है। पर उनका नहीं सर हमारी पॉलिसी है कि हम एडवांस में लेते हैं। तो मैंने कहा मैं दूं क्या? बोले नहीं आपके अकाउंट से काट लेते हैं। हेलो ये भी काटो, माइनस क्या करेंगे कमीशन, गलत बात है। कितना परसेंट किसका? पैसा तो पूरा वसूल करेंगे वो, ऐसा नहीं है कि दस हजार तीस हजार भी, भी तो वसूल करेंगे वो। तो कितना जाएगा? बारह हजार। मैंने कहा सर अब तो दे दो, तीन लाख माइनस तीस हजार माइनस बारह हजार, बोलो कितना? दो लाख अट्ठावन हजार। यहाँ तक कोई दिक्कत? मैंने कहा सर प्लीज अब मुझे दो लाख अट्ठावन हजार दे दो। अब सर का कहना सर इंटरेस्ट, हद हो गई यार। मैंने कहा पैसा आप यहाँ देने वाले हो, इंटरेस्ट कब लगेगा? बैंक बैंक से जाते हो और बैंक से लोन मांगते हो तो बैंक पहले कहता है चलो लोन बाद में, पहले इंटरेस्ट दे दो, ऐसा बोलते हैं कि इंटरेस्ट कब लगेगा? लास्ट में। मैंने कहा सर बैंक वाला तो इंटरेस्ट लास्ट में, बोले हमारी पॉलिसी हम एडवांस में लेंगे। हाँ, चलो ये भी काटो, फिर कुछ बचेगा कि नहीं? माइनस इंटरेस्ट कितने पे?
तीन लाख तो दे ही नहीं रहे यार, ये तो अब जान ही ले लोगे, तीन लाख दे नहीं रहे, तीन लाख में कैसे enter? Two fifty eight upfront commission है ना, two lakh fifty eight thousand का कितना परसेंट? पर ये तो पर एनम है, इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, तीन महीने का तो लेंगे इंटरेस्ट, ग्यारह हजार छह सौ दस। बोलो कितना बचा? दो लाख छियालीस हजार तीन सौ नब्बे। मैंने कहा सर और कुछ काटना है कि वो भी काट लो? बोले नहीं सर हम बहुत अच्छे हैं। कितना आ गया नेट एडवांस टेकन? ओके, अभी क्या करना है हमको? स्टेप टू में क्या निकालना है? खर्चा कितना लग रहा है, इतना पैसा मिल तो गया पर लगा कितना पैसा? तो लिखेंगे net cost of factoring, net cost. सबसे पहले क्या लिखा था मैंने? Cost of factory, cost of factory क्या क्या लगा भाई जरा बताओगे? एक तो कमीशन लगा कितना, जल्दी से देख के लिख लेते ना, बारह हजार रुपये। और बोलो इंटरेस्ट वो भी देख कर ही लिख लेते, ग्यारह हजार छः सौ दस। बताओ कितना आ गया? Two three six one zero. इसको मैं क्या बोल रहा हूँ, total A. Cost of factoring के अलावा क्या आएगा? बेनिफिट। बेनिफिट क्या है? सेविंग्स इन मैनेजमेंट कॉस्ट कितना, तो समझ के बोलना, बीस हजार है, बारह महीने का, हम तो तीन महीने का काम कर रहे हैं ना, पाँच हजार, तो बीस हजार इंटू थ्री बाई ट्वेल्व पाँच हजार। और savings in bad debts, bad debts उनका उन्होंने पहले ही बोला था बैड डेट्स हमारा। देखो एक्चुअली ना एग्रीमेंट होता है, सर कोई ध्यान नहीं दे रहा, पहले बना लेते उसका, पहले बना लेते, बना ही लेते। सेविंग्स इन बैड डेट्स, वैसे भी वो थियरी है ना यार जो मैं बोलने वाला था। छः हजार कैसे निकाला? अच्छा तीन महीने का ही काम कर रहा है तो ठीक है, तीन लाख का दो परसेंट कितना? ग्यारह हजार। ओके मैं समझा नहीं पाया, टोटल कितना आ गया? ग्यारह हजार। ये बेनिफिट है तो भी यार हमको कॉस्ट कितना पड़ा जरा बताओ। One two six one zero, this is net cost of factory. अब क्या निकाल लेते हैं, इफेक्टिव कॉस्ट। इफेक्टिव कॉस्ट कितना, नेट कॉस्ट कितना नेट कॉस्ट आया था? बारह हजार छः सौ दस डिवाइडेड बाय नेट एडवांस कितना है, दो छियालीस तीन सौ नब्बे इंटू हंड्रेड। पर ये हमेशा हमको पर एनम बताना होता है। ये कितने महीने का निकला? तो बारह महीने का कितना, ट्वेल्व बाई थ्री कर सकते हैं ना हम लोग, इतना समझ में आता है ना। ये जो है ये तीन महीने का, तो बारह महीने पर एनम बताना होता है। Twenty point four seven per annum, तो पर एनम, ठीक है। अब बैंक वाला बोलता है भाई कि आप एक काम करो, हमसे नाइनटीन परसेंट पे पैसा उधार ले लो, फैक्टरिंग के पास मत जाइए। अब सर से क्यों एडवांस ले रहा है, सर को छोड़ो, आप अपना काम करते रहो, पढ़ाते रहो आराम से, खुद ही कलेक्शन करो, बस आपको एडवांस का दिक्कत है, हमसे ले लीजिए नाइनटीन परसेंट पे। क्या करें बैंक से? आपके मन में बहुत सारी बातें ये आ रही होगी, सर वो तो बैड डेट्स भी वही देख रहे हैं, तो बेटे वो सब तो एडजस्ट करने के बाद ही तो आ रहा है ना ट्वेंटी, सब कुछ फायदे भी काउंट कर लिया मैंने। तो कभी भी इसका इसका कम जिसमें कम लगेगा ना उसको हम एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। बस एक समस्या है वो समझाने की कोशिश। आईसीएआई इस क्वेश्चन को ऐसे भी बनाता, लिखना नहीं है, सिर्फ सुनना है। और बता, एक चीज पूछूँगा उसका जवाब दे देना, that's it. बोलता है यार ये तीन महीने का क्यों कर रहा है, पूरा पर एनम कर लो। तो वो सबसे पहले कमीशन, कमीशन बोलो पूरे बारह महीने का।
ठीक है, इंटरेस्ट बताओ, ग्यारह हजार छह सौ दस कितने महीने का है? तीन महीने का, तो बारह महीने का कितना? ग्यारह हजार छह सौ दस। पहले कमीशन अड़तालीस हजार कैसे आया जरा बताओ? बारह लाख का चार परसेंट, ऐसा किया क्या? बोलो कितना आया? अड़तालीस हजार, ठीक है। इंटरेस्ट तो ऐसे ही करना पड़ेगा, ग्यारह हजार छः सौ दस इंटू बारह divided by three, four six four four zero, इसको जोड़ो nine four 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 zero. ऐसे क्या है, मैनेजमेंट कॉस्ट का पूरा लिया होगा साल भर का, कितना था? बीस हजार। उसके अलावा बैड डेट्स, बैड डेट्स किसका निकालोगे? बारह लाख का दो परसेंट, चौबीस हजार। टोटल कॉस्ट कितना हो गया ये? ये बेनिफिट हो गया चौवालीस हजार। तो इसमें से ये माइनस करो कितना आ रहा है? फाइव फोर फाइव जीरो, ठीक है। अब वो क्या करता है यहाँ, five zero double four zero divided by two four six three nine zero into hundred. अब तो ट्वेल्व बाई थ्री तो करना नहीं पड़ेगा, तो आंसर कितना आएगा? Twenty point four seven. Simple. कौन सा वाला ज़्यादा अच्छा है? बस एक दिक्कत आई थी कि सर ये साल भर का ले रहे तो ये तीन महीने का क्यों ले रहे? ऐसा आपको लग तो नहीं रहा? <laughs> तो फिर आंसर कैसे मैच हो गए? क्वेश्चन इतना सा है, ये समझ में आता है, पर ये यार ये तो आप सब पूरे साल का ले रहे हो, तो ये तीन महीने का क्यों ले रहे हो? बता सकते हो ये पैसा एक साल का है कि तीन महीने का? एक, एक साल का ना यार। मान लो आप डायरेक्टर, खुद को मान लो ना डायरेक्टर, आप डायरेक्टर आज पैसे लिया, तीन महीने बाद फिर गया, फिर पैसे लिया, मेरे ऊपर तो इतना ही उधार रहा, फिर तीन महीने बाद गया, इतना ही, मतलब ये पैसा मेरे पास तीन महीने के लिए उधार नहीं रहा, ये पूरे साल भर के लिए रहा, ठीक। पर इसमें कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है बच्चों को, इसलिए हम कौन सा करेंगे, ये वाला। पर जो पेपर चेक करेगा अगर उसके समझ में नहीं आया, वो कहेगा भाई क्या कर क्या रहा है, बारह हजार किधर से आया, forty eight thousand forty eight thousand, तो प्रॉब्लम ये हो जाएगी। तो कोशिश करना कि पर एनम कर लो ना भाई, क्या दिक्कत होगी, ठीक है थोड़ी सी तकलीफ होगी पर कर लेना। ऐसे नहीं समझाता ना तो यहाँ तो अभी ऑब्जेक्शन खड़े हो जाते बहुत ज़्यादा, ठीक है ये तो हमने कर लिया पहले। ओके सर हिम्मत दिखा, अच्छा ये वाला लिख लो, लिख लो, हाँ एक बार लिख लो फिर मैं बताता हूँ। इसलिए तो मैंने साइड में जगह छोड़ा था। हाँ ये होती। तो पहला क्वेश्चन करने जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 73। एक बार पढ़ देता हूँ आप लोगों के लिए। इसमें ना फ्रैक्शन व्रैक्शन ज़्यादा आता है, तो अब डरना मत कि फ्रैक्शन आ गया, ऐसा two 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 इस तरह से आता है, हर क्वेश्चन में आता है ये समस्या। ओके सर, टोटल सेल्स कितना है, 3.2 करोड़। इंस्टीट्यूट ने जीरो लगा के किया है फैक्टरिंग के जितने भी क्वेश्चन है, तो कोशिश करना जीरो लगा के करें। 3.2 करोड़ में कितना जीरो। एसीपी कितना दिया है, 90 डेज। पास्ट एक्सपीरियंस है कि बैड डेट्स कितना होता है, 1.5% ऑन सेल्स। एक बात बस मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जैसे मैंने, अ, फैक्टर्स को डेटर्स दे दिया कि भैया आप कलेक्शन करना, अगर पैसा डूबता है तो कौन रिस्पॉन्सिबल, किसका लॉस, डिपेंड करता है एग्रीमेंट। एग्रीमेंट में अगर फैक्टर लिख देगा कि भैया बैड डेट्स हुए तो वो मेरे, तो उसको बोलते हैं नॉन रिकोर्स, ठीक है। और अगर फैक्टर बोलेगा नहीं भाई, अगर पै-, हमारा काम है कलेक्शन का, अगर फैक्टर अगर पैसे डूबे ना तो आप दे-, आपको देना पड़ेगा, इसको बोलते हैं recourse basis, recourse non recourse, theory में मैं करवा दूंगा। अभी क्या है, बैड डेट्स कितना है, 1.5% ऑफ सेल्स, और हम ये मानते हैं कि पैसा डूबेगा तो फैक्टर्स का। Expenditure incurred by firm receivable collection के लिए कितना रुपए का खर्च होता है, 5 लाख रुपए। क्या ये एनुअल है, कैसे पता, मानना पड़ेगा वही, है ना। Factor is prepare to buy the firm receivable by charging, commission कितना ले रहा है, 2%। एडवांस दिया जाएगा, इंटरेस्ट कितना चार्ज किया जाएगा, 18% पर एनम, और 10% क्या है, रिजर्व। और आपको क्या निकालना है, इफेक्टिव कॉस्ट ऑफ फैक्टर।
बनाऊँ या बना रहे हो? बनाऊँ बनाऊँ। 11.98 अलग भी आ सकता है। अभी एक आंसर मेरे पास है 11, 360 दिन लेकर कर रहे हो ना, ऊपर ही ना लिख दिया करो कि 1 ईयर इज इक्वल टू 360 दिन, ताकि सा-, सामने वाला समझ जाए। वाह, तीन आंसर है। हाँ बोलते जाओ बोलते जाओ। Eighty one point
चार पाँच छः
nine percent, eighty one point nine percent. अभी और देख लेते हैं, ऐसा नहीं आ सकता है। नहीं, साल भर का। Thirteen point seven nine percent. एक बात बताओ, जब 3 लाख है सामने वाला, वो 12 महीने का इंटरेस्ट कैसे काट लेगा भाई? ठीक है, तो इंटरेस्ट तो यार 3 महीने के लगे, इसको साल भर का मत कर देना। कॉस्ट मैंने ईयरली ले रखा है, ये अगर संभाल नहीं पा रहे हो तो ऐसे ही कर लेना। बहुत अच्छा भाई, इससे अच्छा नहीं है। और फिर लास्ट में इंटू ट्वेल्व बाई थ्री करके निपटा देंगे। कुछ आता है, लोग छोड़ के जाते हैं। <laughs> आ गया सर? कुछ ऐसे ये टाइम पास क्वेश्चन मत करो, कुछ बेहतरीन वाला क्वेश्चन करोगे तो मजा ये है, इसमें मजा आएगा। पहले नंबर पे क्या निकालना है? Effective cost of factory. Question number 72।
टोटल सेल्स कितना है? और 80% क्रेडिट है, तो 200 लाख का 80% बोलो तो 60 लाख। क्रेडिट टर्म कितना है? ये तो आता है आपको, ठीक है। इसमें से 50% लोगों ने डिस्काउंट अवेल किया है, मतलब 50% लोग कितने दिन के अंदर पेमेंट कर रहे होंगे? चालीस। चालीस दिन में पेमेंट कर रहे हैं कि 40 से कम दिन में, कि 40 से ज्यादा दिन में, कि ठीक 40 दिन में? सोच समझ के बोलना। मतलब कोई ऐसा तो नहीं है जो 20 दिन में पेमेंट कर रहा होगा, कोई डिस्काउंट मिलेगा। तो लोग कब पेमेंट कर रहे होंगे, 10 दिन में कि 20 दिन में कि 40वें ही दिन में? उससे पहले करेंगे क्या? एज्यूम नहीं, स्वाभाविक बात है, कोई मुझसे कहेगा कि यार 2 महीने बाद पेमेंट करना, तो मैं 2 महीने बाद ही पेमेंट करूँगा। मैं क्यों यार जल्दी पैसे देने का प्लीज मत सोचा करो, ठीक है। 2 महीने बाद मतलब 2 महीने बाद। तो सर, अ, कितने 160 लाख का है, उसमें से 80 लाख का जो सेल्स है उस पे हमको पैसे कितने दिन में मिल रहे हैं? 40। और बचा हुआ 50% लोग कितने दिन में पेमेंट कर रहे हैं? 120। ऐसा करके मैंने कुछ एसीपी निकलवाया था, वक्त आ गया उसी का, ठीक। अभी बाद में सोचेंगे, जरूरत पड़ेगी तो। पास्ट एक्सपीरियंस से पता लग रहा है कि बैड डेट्स कितना होता है, 1%, और फर्म 2,40,000 रुपए पर एनम खर्च कर देता है एडमिनिस्ट्रेशन पर, ठीक है। This are avoidable as a factor. Avoidable का मतलब इसको अवॉइड कर सकते हो और इसको भी अवॉइड कर सकते हो अगर हम सर्विस अवेल कर ले फैक्टर से। आ, वो भाई साहब क्या लेगा, 2% तो कमीशन ले लेगा और 18% इंटरेस्ट पर एनम ही होगा और 10% रिजर्व। सबसे पहली बात है एसीपी नहीं मालूम, एवरेज डेटर्स निकालोगे किससे? आप, आप एवरेज डेटर्स निकाल लो, मजा आ जाएगा। 160 लाख का क्रेडिटर सेल्स है, 160 लाख, उसमें से 80 लाख कितने दिनों में मिल रहा है? 40, और बचा हुआ 80 लाख कितने दिनों में? 120। अगर मैं नॉर्मल बात करूँ, एक तो 80 और 80 को अलग-अलग कर लिया, 80 80 80 कितने दिनों में, इसके लिए 40 डिवाइडेड बाई एक साल में कितना दिन, 360 कहाँ लिखा है, अच्छा सॉरी, और दूसरा 120 डिवाइडेड बाय, और इन दोनों को जोड़ोगे तो एवरेज डेटर से जाएगा सीधा सीधा। एक ये तरीका हुआ, कितना आया जरा बताओगे? 80 इंटू चालीस डिवाइडेड बाय 360, दोनों को ऐड करके बोला एम प्लस में डाल के।
Thirty five point five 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 है, वो लैक्स में आप जीरो जीरो लगा के कर लेना। दूसरा तरीका हम एसीपी निकाल लें। फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी फिफ्टी समझ रहे हो ना? फिफ्टी परसेंट लोग कितने दिनों में पेमेंट कर रहे हैं? चालीस दिन में। और फिफ्टी परसेंट लोग कितने दिन में पेमेंट कर रहे हैं? एक सौ बीस, fifty fifty percent weighted average कर रहा हूँ, सेल्स की जरूरत नहीं है। आप एसीपी, आप डेज को वेटेड एवरेज कर रहे हो। चालीस दिन का फिफ्टी परसेंट, एक सौ बीस का अस्सी डिवाइडेड बाई एक सौ साठ, अस्सी डिवाइडेड बाई एक सौ साठ करना पड़ेगा। कितना आ रहा है जरा बताओगे? अस्सी। तो एवरेज कलेक्शन पीरियड कितना आ गया? अस्सी। ये समझा दूंगा अच्छे से। अब सेल्स कितना है? एक सौ साठ। लिखो एक सौ साठ इंटू अस्सी डिवाइडेड बाय तीन सौ साठ, ये आएगा। ये तो मैंने पहले बताया हूं आपको कि यार वेटेड एवरेज ऐसे निकाला जाता है। सर इंस्टीट्यूट ने ऐसे किया, कैसे? उन्होंने ऐसे किया, पहले उन्होंने एवरेज कलेक्शन पीरियड निकाला। इसका और कोई डिस्काउंट विस्काउंट का कोई यूज नहीं है, बस एसीपी के, बस एक बार एसीपी निकला तो फैक्टर वाला काम हम कर ही देंगे। चलो तो पहले एसीपी निकाल, एवरेज कलेक्शन पीरियड कितने दिनों के अंदर पेमेंट हो रहा है? फोर्टी डेज। फोर्टी डेज के अंदर कितने परसेंट लोग पेमेंट कर रहे हैं? Fifty percent. और वन ट्वेंटी डेज के अंदर कितने लोग पेमेंट कर रहे हैं? Fifty percent. Average collection period हो गया forty into fifty percent plus one twenty into fifty percent. Answer कितना आ गया? एटी डेज। बस अब वही step, step number one, step number two, step number three, finally आ जाएगा इफेक्टिव कॉस्ट। मेरे पास तो आंसर भी लिखा हुआ है इस बार, आई सी ए आई का आंसर है सेवेंटी टू, नवंबर फिफ्टीन में आया हुआ है। हाँ यार वो बुक में ना मैं निकालना भूल गया, वो हो गया, बहुत सारे क्वेश्चंस किए जा रहे हैं, खत्म ही नहीं हो रहा क्वेश्चन। आंसर, आंसर चाहिए प्लीज। अस्सी लाख को अस्सी लाख लिखना, पूरा जीरो लगा के, है ना। ये फाइव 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 संभाल लोगे ना आप लोग? बेडेट हम्म, बस वन परसेंट।
आप पर एनम बेसिस पे कर रहे हो कि थ्री मंथ अस्सी दिन में? मैंने वो कंफ्यूज क्यों हुआ मालूम है? क्योंकि मैंने सेकंड वाली चीज बता दी, अगर नहीं बताते ना तो कोई समस्या नहीं थी। <laughs> बुक में ये लिखा हुआ है। ये आंसर है मेरे पास बुक के हिसाब से, आईसीएआई के हिसाब से। आईसीएआई भी गलत हो सकता है, आप सही हो सकते हो, मैं उसके लिए नहीं। Sixteen point zero nine final answer. <laughs> कोई है? कितना है एडवांस? Three double zero.
यही आएगा तो कमीशन।
अब देखो सबसे पहले क्या करना है हमको, कमीशन उठाकर लिखना, उस, उसमें से उठाकर लिखो, उसके बाद इंटरेस्ट उसमें से उठाकर लिखो, और वो भी वह मैनेजमेंट कॉस्ट तो साल भर का है, ठीक है सही है, ठीक है। और क्या बचा? तो बैड डेट्स भी तो, तो मैं बताता नहीं ना, दूसरा वाला कंफ्यूजन नहीं क्रिएट।
अच्छा, ये 360 डिवाइडेड बाई 80 नहीं करते हो। मतलब वो लास्ट में पर एनम में कैलकुलेट नहीं, अ, कंप्यूट नहीं कर रहे हैं, उन्होंने भी वैसे ही किया था। क्या गलती हुई थी मैम?
सिक्सटीन पॉइंट फोर आ रहा है।
ये इतना ऐसी क्या एग्जैक्टली आया है? ठीक है, जीरो नाइन। हम्म। कहाँ गड़बड़ हो रहा है यार, मुझे ये समझ में नहीं आया। जैसे एग्जाम्पल करवाया था कितना प्यारा लगा था यार, कोई कंफ्यूजन नहीं बिल्कुल यार, सीधा तो है।
फिर तो पता नहीं क्या होगा।
<laughs> Point number two, since effective cost of factoring 16.09% is greater than या more than bank rate 14%, hence firm should not avail factoring. ठीक है, प्रैक्टिस लगेगी भाई, इतना मुझे समझ में आ गया, इतना कैलकुलेशन मिस्टेक।
हम्म। तो बस उसी के हिसाब से उसमें थ्री बाई ट्वेल्व वगैरह करने की जरूरत नहीं, सिर्फ इंटरेस्ट में करना पड़ता। आपने टोटल के हिसाब से किया था तो बस जो लिखते हो ना, जैसे अब एडवांस नेट एडवांस टेकन में जो लिखा ना कमीशन, उसी को उठाकर लिख। हाँ, वो तीन तीन महीने का लेना पड़ेगा। हो गया। अच्छा एक बात मैं आपको समझा, जैसे ये है, कभी कभी क्वेश्चन में ना अजीब सी बात पूछता, मुझे एक बात बताना, जैसे ये क्या है कॉस्ट ऑफ फैक्टरिंग और ये क्या है हमारा बेनिफिट, हमेशा कौन सा ज़्यादा आएगा? कॉस्ट ही तो ज़्यादा आएगा यार, तभी तो यार हमको कितना, पर ना कभी कभी आईसीएआई बोलते इफेक्टिव कॉस्ट मत निकालो, इसको देखकर बताइए, सिर्फ इसको देखकर कि हमको फैक्टरिंग सर्विस अवेल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। और उसमें सुनो हम क्या देखेंगे, ये क्या चीज़ है कॉस्ट, ये क्या चीज़ है, अगर कॉस्ट ज़्यादा है तो नहीं करेंगे, वो ज़्यादा आता ही है। पर उनका कहना कभी कभी क्वेश्चन इस तरह से फ्रेम किए जाते हैं कि बेनिफिट ज़्यादा आ जाता, बेनिफिट आ गया पच्चीस हज़ार, तो क्या करेंगे, करेंगे, बस कॉस्ट और बेनिफिट निकालना है। तो क्या क्वेश्चन ज़्यादा आसान हो गया, इसमें तो कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। अगर बस इतना बोलेगा कि बताइए हमको फैक्टर की सर्विस अवेल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो कॉस्ट निकालना है और बेनिफिट निकालना है। क्या नेट एडवांस टेकन की जरूरत पड़ेगी? ठीक है, देख ही लेते हैं। तो पूछता कि बताइए फर्म को क्या करना चाहिए, तो बस आपको बेनिफिट और कॉस्ट निकालना, खत्म बात। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, हाँ आप ही बनाने वाले हो, बस एक ही स्टेप कम हो गया, इफेक्टिव कॉस्ट आपको निकालना नहीं है। चलो देखें, ये भी आईसीएआई का आपके, अ, इलस्ट्रेशन नंबर फोर्टीन है शायद, एक सेकंड, ये इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टीन है और इसका आंसर भी मुझे मालूम है, एक बार मैं पढ़ लेता हूँ क्वेश्चन, और प्लीज़ थोड़ा धीरे भी चलोगे तो चलेगा, पर इस बार आंसर नाइन्टी नाइन फाइव हंड्रेड आना चाहिए।
Factoring firm credit sales कितना दिया? 360। और एसीपी बोले हम निकाल कर दे देते हैं 30 दिन। तो financial controller estimate bad debts loss 2% और 1,40,000 अपना क्या हो गया एडमिनिस्ट्रेशन। और इस कॉस्ट में टेलीफोनिक फैक्स बिलिंग वगैरह सब कहानी दे रखा है और these are avoidable, ठीक है। A factoring firm offered by the firm receivable, the factor will charge 1% commission और 15% क्या ले रहा है इंटरेस्ट, और विथ होल्डिंग रिजर्व कितना है 10%। बताइए फर्म को क्या ना करना चाहिए, तो इफेक्टिव कॉस्ट नहीं निकालना है आपको, सिर्फ नेट कॉस्ट ऑफ फैक्टरिंग निकालना। उसके लिए क्या आएगा सबसे पहले cost of factoring. Cost of factoring में क्या क्या आएगा जरा बताओगे? कमीशन तो वैसे निकल जाएगा 1% किसका 360, ये आपको एनुअल ही करना पड़ेगा। 3,60,000 का 1% और एक क्या बचा हमारा, हाँ हम एनुअल ही कर रहे हैं उसको, लगेगा तो करना ही पड़ेगा, आपने सही बोला था, तो चलो करते वापस। It means net advance taken निकालना ही पड़ेगा क्योंकि इंटरेस्ट नहीं पड़ना। हाँ कर लो, आंसर 99,500 आना चाहिए। क्या निकालना ये भूल गए, छोड़ो भाई, देखना भी नहीं। हाँ ये, ये बनाओ, नेट बेनिफिट भी बोला तो इसमें बेनिफिट ही आएगा, है ना। ये वाला है, एक बार हिम्मत दिखाओ इस बार कुछ भी क्यों ना हो सर, इसका आंसर आपके पास होगा ना। आंसर तो नहीं है पर आप कर लोगे और सबका आंसर एक जैसा आएगा, मुझे पूरी उम्मीद है। पढ़ दूं क्या? वाह कितने अच्छे बच्चे हो।
तो पूरा एकदम शांत से।
तो अब सुनो, एक तो हमारा वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, उसमें दो टॉपिक थे, एक ऑपरेटिंग साइकिल था जिसमें हम दिन निकालते थे और उसके हिसाब से, और एक हमारा नॉर्मल क्वेश्चन जिसमें पीरियड दिया रहता था थ्री बाई ट्वेल्व तो हम निकालते थे, एक वर्किंग कैपिटल हो गया। दूसरा पढ़ा डेटर्स मैनेजमेंट और उसी के साथ क्या पढ़ लिया फैक्ट्री। बिल्कुल सिंपल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, अगर वो कन्फ्यूजन ना हो तो।
और मैंने और क्या लिखवाया था यार, इंडेक्स में लिखा ना हमने, वर्किंग कैपिटल में एक वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट हो गया था हमारा, एक कैश मैनेजमेंट है, स्टॉक मैनेजमेंट मैं आपको नहीं करवाऊंगा, हालांकि बुक में क्वेश्चन है तो आपको मैं होमवर्क दे दूंगा, अगर डाउट आएगा तो मुझसे पूछ लोगे। जिसमें इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी निकालना होता, आप चाहोगे तो मैं फॉर्मूला लिखवा दूंगा उसका, ठीक है। तो स्टॉक मैनेजमेंट मतलब economic order quantity. Creditors management का एक ही क्वेश्चन है, ठीक है, वो जो लास्ट में हम कर ही लेंगे। तो अब बचा जो इंपॉर्टेंट है वो क्या बचा, कैश मैनेजमेंट, ठीक है। तो हेडिंग डालोगे कैश मैनेजमेंट। इसके अंदर दो चीजें पढ़ना है हमको, एक पढ़ना है कैश बजट, नाम सुना है कैश बजट, और दूसरा इसमें भी होता है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। अभी ईओक्यू करके लिख लीजिए, हालांकि इसको ऑप्टिमम कैश निकालना होता है, आपने ऑप्टिमम लेवल ऐसा कुछ, अ, यार वो तो जब मैं करवाऊंगा तब बात करूँगा। सबसे इम्पोर्टेंट है कैश बजट। इसका फॉर्मेट मैं बना देता हूँ, एग्जाम्पल नहीं करवाता इसलिए क्योंकि यार पहले फॉर्मेट हो जाए ना तो बात समझ में आ जाती है। तो लिखोगे कैश बजट। बजट से क्या समझते हो? एस्टिमेशन। हम अनुमान लगा रहे हैं कि अगले महीने कितना पैसा आएगा, कितना पैसा खर्च होगा। सपोज हमारा अनुमान है कि अगले महीने आएगा एक लाख और खर्च कितना होगा एक लाख बीस हजार। हो सकता है कि नहीं? हो सकता है। आने वाला एक लाख, खर्च होने वाला एक लाख बीस हजार, कितने रुपया और लगेगा हमको? बीस। तो ये देखेंगे कि बीस हजार की व्यवस्था कहाँ से। उसके अगले महीने अगर हमारा अनुमान है कि अस्सी हजार आएगा और खर्च कितना का होगा तीस हजार, तो बचा कितना पचास। तो ये डिसाइड करेंगे कि यार इस पचास हजार का इन्वेस्टमेंट कैसे होगा। तो हमें कुछ नहीं करना होता, हमें बजट बनाना होता जिसमें हम ये पहले पैसा कहाँ कहाँ से आएगा और फिर पैसे कहाँ कहाँ खर्च हो गए और बैलेंस निकालना, जैसे कैश अकाउंट होता है ना, वैसे ही हमको काम करना है। तो सर ठीक है, और वो बताएगा कि आने वाले तीन महीने का आप कैश बजट बना लीजिए, या आने वाले छः महीने का बना लीजिए, तो एक पड़-, एक फॉर्मेट टाइप का बना लेते। बस पैसा कहाँ आएगा कहाँ जाएगा इतना भर मुझे बता देना। मान लो तीन महीने का हमको कैश बजट बनाना, तो एक फॉ-, फॉर्मेट टाइप का बना लीजिए। कितने मंथ? Three month.
वन टू थ्री अभी कौन सा मंथ चल रहा है? मार्च। तो हमको बनाना है अप्रैल, उसके बाद मई, उसके बाद जून। ठीक। सबसे पहले क्या होता है? ओपनिंग बैलेंस। फिर इसमें क्या करते हैं? पैसा कहाँ से आया, तो क्या लिखते हैं? रिसिप्ट। अब बताओ कि किसी बिजनेस में पैसे कहाँ कहाँ से आ सकते सबसे बड़ा पैसा कहाँ से? हाँ, इनकम पर कहाँ से आएगी? मेरा ट्रेडिंग बिजनेस, सेल्स। और सेल्स भी दो टाइप के होते हैं, कैश। हम सबसे पहले क्या लिख लेंगे? Cash sales. बस सर ये तो टाइम पास हुआ। हाँ कुछ थोड़ी ना यार, कैश सेल्स। और दूसरा क्रेडिट सेल्स से तो पैसा नहीं आएगा, पर भाई ये कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, ये पैसे तो देंगे। कलेक्शन सिंगल एंट्री है कि आप लोगों को? अच्छा अच्छा टॉपिक हटा। और सर और पैसे कहाँ से आ सकते हैं? तो मेरा अनुमान है कि मैं जून में ना अपना फर्नीचर बेचूंगा, वो यहाँ आएगा कि नहीं? जून में आएगा। ऐसा तो नहीं लग रहा ना कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर? कुछ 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 मत सोचना, कोई कैपिटल नहीं कोई रेवेन्यू। पैसा आएगा तो लिखेंगे, चाहे किसी से भी आए, चाहे लॉटरी लगने वाला तो वो भी लिखे। हाँ कैश फ्लो स्टेटमेंट। खैर मैं अपनी स्टेटमेंट बढ़ाना नहीं चाहता, बेकार इतनी जगह नहीं है। अब इसको क्या करोगे? टोटल कैलकुलेटर की जरूरत नहीं है अभी। <laughs> टोटल ऑफ ए, ओके। अब इसमें से क्या माइनस करोगे? पेमेंट। ओ सर ये तो सर हम आग बंद करके भी कर सकते हैं वाला टॉपिक। और इसमें मैं दो क्लास लगाने वाला हूँ, बताओ। पेमेंट तो भाई पेमेंट टू क्रेडिटर्स, सर हम कैश में परचेस करेंगे तो वो अलग से लिख देना, cash purchase, payment to creditors यहाँ जाएगा। और सर वेजेस वगैरह, बहुत बड़ी कहानी नहीं लिखवाऊंगा, ऐसा अगर हम करने जाएंगे ना तो दो पेज भर देंगे। ठीक, एक और चीज़ लिख लेते, सेल ऑफ मशीन, नहीं परचेस ऑफ मशीन, ये समझाने के लिए कि भैया कैपिटल वगैरह का कुछ परचेस ऑफ मशीन क्या हर महीने खरीदेंगे? नहीं सर जून में खरीदेंगे। सर ये कहाँ से पता लगेगा? क्वेश्चन बताएगा। बस अब इसका करो टोटल।
ये आ गया टोटल ऑफ बी, और ए में से बी माइनस करोगे तो क्या जाएगा आपका क्लोजिंग बैलेंस। डेफिसिट है तो वो बताएगा कि यार फेब में, मई या जून मंथ में आपको पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है, बस बन जाएगा। क्या इसके लिए मुझे एग्जाम्पल की ज़रूरत पड़ेगी? ठीक, तो देखें एक क्वेश्चन करेंगे उसके बाद क्लास ओवर। क्वेश्चन नंबर 94, बस आपको लैंग्वेज पढ़ना आना चाहिए, है ना। क्वेश्चन रीड नहीं कर पाओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 94, ठीक है सर, आपको मंथली कैश बजट बनाना है और कब का? 6 महीने का। कहाँ से स्टार्ट करोगे? अप्रैल, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, है ना। और सेल्स भी दिया है पर शायद पागल हो गया है, हमें कहाँ से चाहिए? अप्रैल से। उसने पता नहीं जनवरी से अक्टूबर तक दे रखा। हमारे काम का कौन सा है? अप्रैल। वेजेस एंड सैलरी भी दे रखा है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। तो भैया जो सेल्स करते हैं ना उसके साथ दिक्कत है। अब यहाँ ये लाइन संभालोगे बस, बोले 80% हम क्रेडिट बेसिस पे बेचते हैं। अप्रैल में कितना पैसा आएगा कैश सेल्स बोलो? 80,000 का 20%, 16,000, ठीक है ना, 80% क्रेडिट पे। और जो क्रेडिट पे बेचते हैं ना उसका 75% पैसा आता है कब? एक महीने में। तो रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, क्या अप्रैल में पैसा आएगा क्रेडिट से? कौन से मंथ का बताओ कितना आएगा मार्च का?
मार्च का मार्च
एक लाख चालीस हजार।
Eighty four.
अ, अभी सुनो, एक, एक लाख चालीस हजार, एक लाख चालीस हजार का अस्सी percent in into seventy five percent, eighty four. और बैलेंस आएगा 2 मंथ में। क्या अप्रैल में पैसा आएगा? हाँ, कौन से मंथ का? फेब का। बताओ कितना? एक लाख बीस हजार इंटू अस्सी परसेंट इंटू पाँच परसेंट किधर से है?
पाँच परसेंट।
बैलेंस।
एक सेकंड, एक सेकंड रुका हूँ। एक लाख बीस हजार इंटू अस्सी परसेंट क्रेडिट हो गया, इंटू ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक।
ट्वेंटी फाइव परसेंट।
हाँ बोलो बोलो। एक लाख बीस हजार का अस्सी परसेंट, और ये वाला कहाँ मिलेगा? अप्रैल में। कितना मिलेगा जो क्रेडिट सेल्स है उसका? पच्चीस परसेंट।
अभी बनाएँगे तो समझ में आएगा। और सुनो बैड डेट्स नहीं है thank God. Purchase में भी तो कुछ ना कुछ करेगा वो उल्टा सीधा। परचेस जो अमाउंट है वो सेल्स का अस्सी परसेंट। क्रेडिट बेस हम परचेस पे थे, कहाँ थे? सेल्स का अस्सी परसेंट, ठीक है। कब पेड करेगा? क्रेडिट बेसिस पे। Paid for in the month preceding the sales. क्या कहना चाहते पहले कि बाद में? जिस महीने सेल्स हो रहा है, जिस महीने आप बेच रहे हो, उससे एक महीने पहले पेमेंट हो रहा ठीक है। दस परसेंट डिबेंचर ही लीजिए, एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार का दस परसेंट मतलब इंटरेस्ट देना पड़ेगा, कितना रुपए? बारह हजार। और बारह हजार कब देना है? जनवरी, अप्रैल एंड सोन। तो अब देखेंगे कौन कौन से मंथ में आ रहा है। बारह हजार को बांट देंगे चार क्वार्टर में। इसके अलावा एडवांस पेमेंट ऑफ टैक्स देना पाँच हजार कब देना है? जुलाई में। फर्म के पास पहले से कैश बैलेंस कितना है? बीस हजार। कब था ये? अप्रैल में। और आ, और आपको ये बीस हजार मेंटेन करना ही पड़ेगा। अगर किसी मंथ में कैश बैलेंस कम रहा, बारह हजार या पंद्रह हजार रहा, तो बोले जो अगर डेफिसिट रहा तो आप पैसा उधार ले लोगे। या अभी मैं पढ़वा दूँगा या लास्ट में पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। पहले स्टार्ट करें क्या? हिम्मत दिखाते इस क्वेश्चन के बाद क्लास ओवर करेंगे। चलो बनाते हैं कैश बजट। कितने कॉलम आएँगे? सात। ओहो बनाओ, साथ साथ बनाते हैं सर। हाँ यहाँ नाम लिख लूँ, कैश। स्टार्ट कहाँ से करेंगे? अप्रैल। सर मान लो मंथ का नाम भूल गए तो खत्म हो गया। जुलाई, अगस्त और ओपनिंग कितना है?
अब यार सेल्स, कैश सेल्स तो लिख ही लेते हैं सबसे पहले, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना। बस हर महीने का कितना कितना परसेंट लिखना पड़ेगा, बीस बीस परसेंट लिखना पड़ेगा, ये आप मुझे बताओगे। Question number ninety four, ninety four मतलब ये वाला, यहाँ से बताना यार, है ना, यहाँ से बीस बीस, सोलह हजार, बारह हजार, सोलह हजार, बीस हजार, सोलह हजार और बारह हजार। ठीक है। अब बचा और एक चीज जिसको बोलते हैं हम कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स। क्या इसके लिए वर्किंग नोट बना ले, यहीं चिपका दे, बना ले। चलो तो वर्किंग नोट बनाते हैं। Working note one, collection from debtors. कितने कॉलम खींचना है, तो इधर का ले लो ना यार, एक का सेवेंटी फाइव परसेंट और फिर एक का ट्वेंटी फाइव परसेंट, ऐसा करके कर लेते हैं। कितना कॉलम खींचना टोटल? छः तो हुआ है, छः और दो आठ। बाकी आपको जैसे करना कर सकते हो, ऐसा कोई रूल्स नहीं है ये। बस तो आठ के लिए जगह ही नहीं, मेरा तो हो गया। आप चाहो तो छः में भी मैनेज कर सकते हो, पर कंफ्यूजन आप देख लेना। तब सर यहाँ है ऐप, इससे पहले क्या आएगा, फेब और मार्च। एक कॉलम कम कैसे पड़ेगा? Thank you. ठीक, सबसे पहले ना क्रेडिट सेल से लिख लेते। ओके सर, मतलब कितना परसेंट? अस्सी परसेंट। फेब से बताना स्टार्ट करना, एडजस्ट करो ना, जब उन्होंने मुझे उधर खिसकाने के लिए बोला। <laughs> नाइन्टी सिक्स थाउज़ेंड, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट मंथ कितना परसेंट क्रेडिट सेल्स का अगले महीने कितना परसेंट पेमेंट हो रहा है, मिल रहा है? पचहत्तर percent, seventy five percent in one month है ना, वन मंथ। मतलब करना क्या है, सुनना ध्यान से। मार्च से स्टार्ट करें, मार्च का यहाँ से पचहत्तर परसेंट यहाँ, इसका पचहत्तर परसेंट यहाँ, ऐसा करते हैं। मैं इसको यहाँ एक लाइन खींच लेता, पता लगा इसको भी जोड़ देगा आप लास्ट, कुछ भी कर सकते हैं। तो मैं ये बोल रहा हूँ मार्च का पचहत्तर परसेंट यहाँ डाल देते हैं, यहाँ का पचहत्तर परसेंट यहाँ डाल देते हैं। चलो जी बताते चलो, पूरी उम्मीद है ना कि सही बोला। Eighty four thousand, forty eight, thirty six thousand, forty eight, sixty, forty eight, ठीक है। और ट्वेंटी फाइव परसेंट कब आएगा? दो मंथ, मतलब कौन सा वाला देखोगे यहाँ, ये वाला, यहाँ से स्टार्ट करते ट्वेंटी फाइव करके, twenty four thousand, twenty eight thousand, sixteen thousand, twelve thousand, ten thousand, twenty thousand. अभी कहाँ हो गया, हो गया, मतलब बोर्ड के बाहर चला जाओगे, ठीक है, बस जोड़ लेते, खत्म हो गया। ये वाला यहाँ, इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट मार्च का यहाँ नहीं। हाँ हाँ लिख लो लिख लो। अच्छा वो फॉर्मेट देख के लगा, लगा होगा यार ये क्या था, कैश बजट का मैंने फॉर्मेट बनाया था ना।
कितना कितना है? एक लाख आठ हज़ार, six thousand, two sixty thousand, six sixty, copy paste मारो उधर, कर लिया हो गया। चलो एक बार फिर मेहनत करवा लो, फिर से बताओ। एक लाख आठ हज़ार, seventy six, eight two, three, seventy six, और कोई रिसिप्ट है क्या किसी भी टाइप का? मेरे ख्याल से पेमेंट ही पेमेंट। कोई बताओगे कितना आ रहा है? क्यों इधर ओपनिंग डाला नहीं है मैंने। <laughs> वही बच्चे इधर से इधर आएगा ना, फिर फिर मारेंगे टूट। कोई बात नहीं, एक ही लिखा था वो तो मैंने कटवा दिया। अच्छा इधर पहुंच गए,
नहीं तो अरे बाप रे,
ओपनिंग नहीं है।
ओपनिंग कहाँ से
अच्छा ओपनिंग बीसी आएगा आपका कहना है।
मैं एक्सपेंस
भाई ये इनकम है एक्सपेंसेस माना। मैं समझ गया हूँ, दो घंटे से ज्यादा नहीं लेनी चाहिए मुझे क्लास। टोटल करना चालू कर दिया था अभी उन्होंने। चलो आओ पेमेंट लिखे। मैं सोचा नहीं था कि ऐसा कर लोगे करके मुझे क्या मालूम। पेमेंट। अब पेमेंट में सबसे पहले क्रेडिटर्स का है ना, क्या लिखा भैया क्रेडिटर्स के लिए, फिर से पढ़ देखिए एक बार।
<laughs>
परचेस है अस्सी परसेंट ऑफ सेल्स, ठीक है, और सबके सब credit basis and paid for in the month preceding the, जिस मंथ सेल्स हो रहा है उसके पहले, मतलब, मतलब, मतलब एक बार सेल्स लग जाए कि ये सेल्स है है ना, इसका अस्सी परसेंट, पर ये तो मार्च में जाएगा, तो अप्रैल में आएगा कौन सा, साठ हजार का अस्सी परसेंट, ठीक है ना, एक महीने पहले, ठीक है। तो आप बताते जाना, बताते जाओगे, मैं एक महीने पहले, ठीक है, यही बोला है ना, हाँ बोलोगे। यहाँ परचेस लिख दूँ सबसे पहले, परचेस कितना कितना, forty eight, sixty four, eighty thousand, sixty four, forty eight, और उसके बाद के मंथ का सेल्स दिया भी नहीं होगा उसको, उसको मालूम है मुझे इतनी ज़रूरत। वेजेस एंड सैलरी भी है, क्रेडिट बेसिस पे है कि कुछ बोला है तो उठा कर लिख दूँ फिर तो फिर नौ हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार, दस हज़ार, नौ हज़ार और ठीक है, और कुछ है क्या? इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कितना कितना है, कौन कौन से मंथ में, कुछ बोला है ना यार, एक लाख बीस हज़ार का दस परसेंट होता है बारह हज़ार, क्वार्टरली मतलब कितना, एक साल में कितने क्वार्टर, चार, मतलब तीन तीन हज़ार ना यार। तो कौन कौन से मंथ में आएगा? नहीं हमारे पास कौन से अवेलेबल है, अप्रैल में आएगा तीन हज़ार, ठीक है, और भी है ना यार, टैक्स भी तो है, कितना सही है बस। चलो पेमेंट का भी टोटल मार लेते हैं।
<laughs> हाँ बोलो फिर से। साठ हजार, बहत्तर हजार, हजार। ये हो गया हमारा बी। अब ए माइनस बी करें, कितना बचा है, किया जाएगा बैलेंस एटी फोर। आपको रखना कितना है, बीस। तो यार तो ये तो ज़्यादा है, कुछ तो बोला होगा, अब पढ़ना पड़ेगा उस सेंटेंस को। तो हमें कैश बैलेंस बीस हज़ार एक अप्रैल को, which is the minimum desired balance. अगर कोई कैश सरप्लस है आपके पास या तो डेफिसिट, तो अगर सरप्लस है तो आप इन्वेस्टमेंट कर देना कहीं, और अगर डेफिशिएंसी है तो जो इन्वेस्टमेंट किया है उसको लिक्विडेट कर देना, या तो फिर अगर नहीं है तो बोरोइंग कर लेना, ठीक। और बोरोइंग पे जो इंटरेस्ट है उसको इग्नोर कर देना। तो भाई सबसे पहले क्या आपके पास एक्स्ट्रा रखा हुआ है कैश? यस। तो ये जो आएगा ये क्या आएगा, इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट कितना करोगे? इन्वेस्टमेंट डैश बोरोइंग कर दूं क्या? अलग अलग दिखाऊंगा तो बहुत लंबा चला जाएगा नीचे। है कि अपने आपके पास जगह है? हाँ तो यहीं एडजस्ट करो फिर। कितना डिफरेंस? हमको बैलेंस कितना रखना है, बीस हज़ार। ऐसा लास्ट में लाइन यहाँ बीस हज़ार, तो ये जो बचा ये आ जाएगा क्लोजिंग बैलेंस। तो कितना इन्वेस्टमेंट आ रहा है जरा बताना। हाँ बीस हज़ार ही क्लोजिंग रखना, तो यहाँ सिक्सटी, ऊपर कितना आ जाएगा बीस। अब ऊपर तो जगह ही नहीं है, यहाँ आ गया बीस। पहले से टोटल कर लिया होगा तो काट देना। One zero eight triple zero minus seventy two, छत्तीस हज़ार। आपको रखना कितना है, तो सोलह हज़ार का और इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। तो वापस इधर कितना आ गया, बीस हज़ार।
Eighty eight thousand deficiency minus में आ गया कितना, और आपको कितना रखना है, अभी क्या करना पड़ेगा, बोरो कितना लिक्विड बेचना पड़ेगा कितना, ये वैसे ही माइनस में है बाईस हजार ना। अ, देखो अगर है इन्वेस्टमेंट आपके पास तो लिक्विडेट कर दीजिए, अगर इन्वेस्टमेंट नहीं होता, ये इन्वेस्टमेंट होता ही नहीं, तो फिर बोरोइंग कर लेते। ट्वेंटी टू, अब यहाँ ट्वेंटी टू लिख रहा हूँ, हालाँकि यहाँ हमको यहाँ इंडिकेट करना चाहिए था कि बोरोइंग कर, हाँ आप अपने हिसाब से मैनेज कर लेना, आपके पास जगह कम नहीं, जगह कम थी ना इसी।
तो वहाँ माइनस।
ये लिक्विडेट किया इन्वेस्टमेंट को, क्योंकि पिछले दो महीने मैंने चौंसठ हज़ार और सोलह हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया, तो अभी मेरे पास इन्वेस्टमेंट पड़ा हुआ है, जरूरत थी तो मैंने बेच दिया। हाँ इसके नीचे लिख सकते हैं, चल जाएगा। बस जब रिवीजन करो तो समझ में आना चाहिए क्या था एलसीडी, समझ में। <laughs> वापस कितना आ गया, बीस, एक लाख, खर्चा कितना है, अठारह हजार बचा है। क्या और इन्वेस्टमेंट पड़ा है आपके पास? यस, दो हजार का, बीस हजार, वापस कितना, बीस हजार, एक लाख बारह हजार माइनस फिफ्टी सेवन, अब तो पैसे ही पैसा हो गया, फिफ्टी फाइव, रखना कितना है बीस, थर्टी फाइव थाउजेंड इन्वेस्टमेंट, और यहाँ गया बीस, एक लाख ग्यारह हजार, रखना कितना है, तो कितने का, नौ हजार का हम लिक्विडेट कर देंगे, बस खत्म। सिर्फ और सिर्फ समस्या है कि वो जो शब्द है ना उसको भर समझ लो कि यार वो क्या बोल रहा है, ये वाला वर्किंग, ठीक है। तो हो गया, कल की क्लास इसी में जाएगी पूरी की पूरी। उम्मीद कर रहा हूँ कल ही कैश बजट खत्म हो जाएगा ना, मजा आ जाएगा। एक दिन बचे हुए क्वेश्चन जो जो भी बचा वो खत्म करेंगे, वर्किंग कैपिटल परसों खत्म हो जाएगा पूरी तरह से। ये तो बचे ही नहीं, खत्म ही हो गया कोर्स।